ट्वेल्थ क्लास के जीव विज्ञान विषय के दूसरे चैप्टर पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन का भाग छः, जिसमें हम पढ़ेंगे दोहरा निषेचन या द्विनिषेचन क्या होता है और निषेचन के पश्चात कौन-कौन सी घटनाएं होती हैं। ठीक है बच्चों, तो आओ शुरू करते हैं। तो देखो बच्चों, हम पढ़ेंगे सबसे पहले दोहरा निषेचन यानी कि द्विनिषेचन क्या होता है। ठीक है, तो इससे पहले हमने क्या पढ़ लिया था कि जो सहायक कोशिका होती है उसके अंदर क्या आ गई थी बच्चों, पराग नलिका आ गई थी। ठीक है, तो आगे देखते हैं। चलो, एक सहायक कोशिका में प्रवेश करने के पश्चात पराग नलिका द्वारा सहायक कोशिका के जीवद्रव्य में दो नर युग्मक अवमुक्त किए जाते हैं। मतलब क्या हुआ बच्चों कि सहायक जो कोशिका होती है उसके अंदर कौन प्रवेश कर गया, उसके अंदर पराग नलिका प्रवेश कर गई। ठीक है बच्चों, और फिर वो क्या करती है, जो सहायक कोशिका का जो जीवद्रव्य होता है उसमें क्या करती है बच्चों, उसमें दो नर युग्मक मुक्त कर देती है। ठीक है ना, कि दो नर युग्मक कहाँ आ गए, दो नर युग्मक आ गए हैं सहायक कोशिका के जीवद्रव्य में। ठीक है बच्चों, फिर क्या होता है देखो, इसमें से एक नर युग्मक अंड कोशिका, ठीक है ना, एक नर युग्मक है वो किधर जा रहा है बच्चों, अंड कोशिका की ओर गति करता है और केंद्रक के साथ संगलित होता है, जिससे युग्मक संलयन पूर्ण होता है। तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है बच्चों कि वो जो दो नर युग्मक थे उनमें से एक नर युग्मक कहाँ जा रहा है, एक नर युग्मक है वो किधर जा रहा है बच्चों, अंड कोशिका की तरफ जा रहा है। ठीक है ना, और अंड कोशिका की तरफ जाने के बाद क्या करता है कि उसमें जो केंद्रक होता है, अंड कोशिका का जो केंद्रक होता है उसके साथ क्या करता है बच्चों, जुड़ जाता है या फिर संगलित होता है। ठीक है ना, और क्या होता है, युग्मक संलयन की क्रिया होती है। ठीक है, तो इसमें हमने क्या पढ़ा बच्चों, इसमें हमने पढ़ा कि जो पराग नलिका है वो किसमें प्रवेश कर जाती है, वो सहायक कोशिका में प्रवेश कर जाती है। ठीक है, और प्रवेश करने के बाद जो सहायक कोशिका का जीवद्रव्य होता है उसमें दो नर युग्मक मुक्त कर देती है। ठीक है, अब वो जो दो नर युग्मक हैं उनमें से जो एक नर युग्मक है वो कहाँ जाता है, वो अंड कोशिका की ओर गति करता है, और जो अंड कोशिका का केंद्रक होता है उससे क्या हो जाता है बच्चों, उससे जुड़ जाता है। ठीक है, और उसके बाद में क्या होता है, युग्मक संलयन की क्रिया होती है। ठीक है बच्चों, तो चलो आगे देखते हैं, जिसके परिणाम में एक द्विगुणित कोशिका या फिर युग्मनज की रचना होती है। ठीक है ना, जो वो नर युग्मक है किसके केंद्रक से, अंड कोशिका के केंद्रक से जुड़ गया है। ठीक है ना, युग्मक संलयन की क्रिया हो गई है, जिसके परिणाम स्वरूप क्या होता है बच्चों, जिसके परिणाम स्वरूप द्विगुणित कोशिका की रचना होती है, जिसे क्या कहा जाता है, जिसे युग्मनज या फिर जायगोट कहा जाता है। ठीक है ना, कि नर युग्मक है वो केंद्रक से मिल गया है और युग्मक संलयन की क्रिया हो गई और निर्माण हो गया है किसका बच्चों, जायगोट का निर्माण हो गया है। ठीक है बच्चों, फिर देखो, दूसरा नर युग्मक केंद्रीय कोशिका में स्थित दो ध्रुवीय न्यूक्लियाई या फिर केंद्रकी की ओर गति करता है और उनसे संगलित होकर त्रिगुणित बनाता है, ठीक है, या फिर ये कहें कि क्या बनाता है, प्राथमिक भ्रूणपोष केंद्रक बनाता है, ठीक है बच्चों। क्या बताया जा रहा है कि युग्मनज बन गया है कि कौन सा केंद्रक बनाया है, जो अंड कोशिका का केंद्रक और जो नर युग्मक था वो मिलके क्या बना रहे हैं, युग्मनज बना लिया, ठीक है। अब किसकी बात हो रही है, जो दूसरा नर युग्मक था उसका क्या हुआ, तो वो गति करता है बच्चों किसकी तरफ, जो ध्रुवीय न्यूक्लियाई होते हैं, ठीक है, जो ध्रुवीय केंद्रकी होते हैं उनकी ओर गति करता है, ठीक है ना। और क्या करता है बच्चों, उनसे जाके क्या हो जाता है, उनसे जाकर जुड़ जाता है और किसका निर्माण करता है, त्रिगुणित करता है, ठीक है ना, जिसे कहा जाता है प्राथमिक भ्रूणपोष केंद्रक बनाता है, ठीक है ना बच्चों। फिर देखो डायग्राम में देखते हैं कि हमने क्या देखा था कि जो पराग नलिका है उससे कितने दो नर युग्मक आते हैं, तो एक नर युग्मक है वो किससे, एक नर युग्मक है वो अंड कोशिका से बच्चों, ये है अंड कोशिका, ठीक है, ठीक है, ये जो सहायक कोशिकाओं में ये है अंड कोशिका, ठीक है, अंड कोशिका में कौन प्रवेश करेगा, एक नर युग्मक है वो प्रवेश करेगा, ठीक है ना, और इसमें क्या होगा, द्विगुणित कोशिका टू एन सेल बन जाएगी बच्चों, ठीक है ना, और जिसे क्या कहा जाता है, युग्मनज या फिर जायगोट कहा जाता है, ठीक है। अब जो दूसरा युग्मक है, जो दूसरा नर युग्मक है वो क्या करता है, दूसरा नर युग्मक है बच्चों जो ध्रुवीय केंद्र की होते हैं, दो ध्रुवीय केंद्र की, ठीक है ना, उनके साथ जुड़ता है और किसका निर्माण करता है बच्चों, ये संरचना आप देख सकते हो, और किसका निर्माण होता है, त्रिगुणित सेल का या फिर कहें कि प्राथमिक भ्रूणपोष केंद्रक का निर्माण होता है, जो क्या होती है, जो त्रिगुणित होती है, थ्री एन सेल होती है, ठीक है बच्चों। और इस डायग्राम में नीचे क्या दिया गया है, नीचे ये जो तीन सेल है ये क्या कहलाती हैं बच्चों, ये तीन सेल कहलाती हैं अपभ्रष्टीय प्रतिवर्षांत कोशिकाएं, ठीक है ना, इनके बारे में हमने पहले भी पढ़ लिया है, ठीक है। और ऊपर की जो कोशिकाएं हैं वो क्या कहलाती हैं, अपभ्रष्टीय सहायक कोशिकाएं, ठीक है ना। सहायक कोशिकाओं में प्रवेश करता है कौन, परागनलिका, ठीक है ना। और सहायक कोशिकाओं के कोशिका द्रव्य में ही क्या रिलीज होते हैं बच्चों, दो नर युग्मक रिलीज करती है या फिर मुक्त करती है, ठीक है ना। एक नर युग्मक कहाँ आ गया, अंड कोशिका में, ठीक है ना। और अंड कोशिका के केंद्रक के साथ जुड़कर क्या बनाता है बच्चों, युग्मक संलयन की क्रिया के द्वारा युग्मनज बनाता है, ठीक है ना, जो कि द्विगुणित सेल होती है, ठीक है बच्चों। फिर जो दूसरा नर युग्मक है वो कहाँ, वो जो ध्रुवीय केंद्र की होते हैं, ठीक है ना, दो ध्रुवीय केंद्र की होते हैं, उनके साथ संलयन हो करता है और क्या बनाता है बच्चों, बताओ क्या बनाता है, प्राथमिक भ्रूणपोष केंद्रक बनाता है, जो कि क्या होता है बच्चों, त्रिगुणित होता है, ठीक है। तो इसमें हमने क्या पढ़ लिया है, इसमें हमने पढ़ा कि जो दूसरा नर युग्मक है वो किससे मिलता है, ठीक है ना, और क्या बनाता है, ठीक है। तो देखो बच्चों आगे।
जैसा कि इसके अंतर्गत तीन क्या होता है कि इसके अंतर्गत क्या हुआ बच्चों कि इसके अंतर्गत तीन अगुणितिक केंद्रकी सम्मिलित होते हैं, अतः इसे त्रिसंलयन कहते हैं। क्या बताया जा रहा है बच्चों कि इसके अंदर क्या होते हैं, तीन अगुणितिक केंद्रकी होते हैं या फिर न्यूक्ली होते हैं, ठीक है ना। और इसे फिर क्या कहा जाता है, त्रिसंलयन कहा जाता है, क्योंकि इसके अंदर क्या मिल रहे हैं बच्चों, इसके अंदर तीन अगुणित क्या मिल रहे हैं, तीन अगुणित केंद्रकी मिल रहे हैं, ठीक है ना। तो इसलिए इसे क्या कहा जाता है, इसलिए इसे त्रिसंलयन कहा जाता है, ठीक है बच्चों। फिर देखो, चूंकि एक भ्रूण पुटी या फिर भ्रूणकोश में दो प्रकार के संलयन, ठीक है ना, क्या बच्चों कि एक भ्रूणकोश, भ्रूणकोश में क्या हो रहे हैं, दो प्रकार के संलयन हो रहे हैं, ठीक है ना। पहला युग्मक संलयन, युग्मक संलयन में क्या हुआ था बताओ, जो पराग नलिका से जो दो नर युग्मक मुक्त हुए थे उनमें से एक नर युग्मक अंड कोशिका से मिल रहा था, अंड कोशिका के केंद्रक के साथ क्या कर रहा था, युग्मक संलयन कर रहा था, ठीक है ना बच्चों। तो और क्या बन रहा था फिर, जाइगोट बन रहा था, ठीक है ना, युग्मनज बन रहा था, टू एन सेल बन रही थी, ठीक है बच्चों। तो पहला क्या हो गया, युग्मक संलयन, ठीक है, तथा त्रिसंलयन का स्थान लेते हैं, अतः इस परिघटना को क्या कहा जाता है बच्चों, दोहरा निषेचन या फिर द्विनिषेचन कहा जाता है। क्या बताया जा रहा है कि इसके अंदर क्या होता है बच्चों, इसके अंदर एक तो युग्मक संलयन होता है, ठीक है, युग्मक संलयन होता है, और दूसरा क्या होता है, दूसरा त्रिसंलयन होता है। तो क्या कहा जा रहा है कि इसमें दोहरा निषेचन होता है, इसी कारण इसे क्या कहा जाता है बच्चों, इसी कारण इसे द्विनिषेचन कहा जाता है, ठीक है बच्चों। तो इसमें हमने क्या पढ़ा है कि इसमें दो नर युग्मक थे, एक मिला अंडकोशिका के केंद्रक से और एक नर युग्मक है वो गति करता हुआ किधर पहुंचा, दो ध्रुवीय केंद्रकी की तरफ, ठीक है ना। और दो, जो पहला नर युग्मक था वो क्या बनाया, उसने युग्मनज बनाया अंडकोशिका के साथ मिलकर, ठीक है ना। और जो दूसरा नर युग्मक था उसने क्या किया बच्चों, वो दो ध्रुवीय न्यूक्लियाई के साथ मिलकर त्रिसंलयन का निर्माण किया उसने, ठीक है बच्चों। तो फिर आगे देखते हैं। हाँ तो बच्चों, त्रिसंलयन के पश्चात केंद्रीय कोशिका प्राथमिक भ्रूणपोष कोशिका में बन जाती है तथा भ्रूणपोष के रूप में विकसित होने लगती है, जबकि युग्मनज एक भ्रूण के रूप में विकसित होता है। यहाँ पे क्या बताया जा रहा है बच्चों कि जो त्रिसंलयन की घटना है उसके बाद में क्या होता है, जो दो ध्रुवीय न्यूक्लियाई होते हैं ना, वो क्या कहलाते हैं बच्चों, वो जो केंद्र के केंद्र में स्थित होते हैं, ठीक है ना, जो केंद्रीय कोशिका होती है वो कहलाती है प्राथमिक भ्रूणपोष कोशिका, ठीक है ना। अब वो क्या बन गई है बच्चों, प्राथमिक भ्रूणपोष कोशिका बन गई है, ठीक है। और भ्रूणपोष के रूप में विकसित होने लग जाती है, और वो कोशिका किसके रूप में बच्चों, भ्रूणपोष के रूप में विकसित होने लग जाती है, ठीक है। जबकि जो युग्मनज है वो किसके रूप में विकसित होगा बच्चों, युग्मनज है वो विकसित होकर क्या बनाएगा, भ्रूण बनाएगा, ठीक है बच्चों। तो अब देखते हैं निषेचन पश्च संरचनाएं एवं घटनाएं, कि निषेचन के बाद में कौन-कौन सी घटनाएं होती हैं और कौन-कौन सी संरचनाएं बनती हैं, ठीक है बच्चों। शुरू करते हैं।
दोहरे निषेचन के अनुपालन या अनुहरण में भ्रूणपोष एवं भ्रूण के विकास की अगली घटनाक्रम में बीजांड के परिपक्व होकर क्या बनेगा? बीजांड परिपक्व होकर हमेशा क्या बनता है बच्चों? बीज बनता है, ठीक है ना। तो बीजांड के परिपक्व होकर क्या बीज में बदलने तथा अंडाशय को फल के रूप में विकसित होने की सभी घटनाओं को सामूहिक रूप से किसमें बच्चों? निषेचन पश्च घटनाओं के नाम से जाना जाता है। यहाँ पे क्या बताया जा रहा है बच्चों कि जो क्या होता है कि भ्रूणपोष और भ्रूण के विकास, ठीक है ना, भ्रूणपोष के बारे में अपन ने देख लिया है, इसको और भी आगे देखेंगे, ठीक है ना, और भ्रूण का विकास, ठीक है, इसके साथ साथ क्या जो बीजांड होता है वो परिपक्व होकर क्या बनाता है बच्चों? बीज बनाता है, ठीक है ना। और जो अंडाशय होता है वो क्या बनाता है बच्चों? अंडाशय से क्या बनता है? फल बनता है, ठीक है ना। तो इन्हीं सभी घटनाओं को किसमें शामिल किया जाता है बच्चों? निषेचन पश्च घटनाओं में शामिल किया जाता है, ठीक है ना। भ्रूणपोष को, भ्रूण के बनने को, और क्या बच्चों, और जो बीजांड से बीज बनता है इस घटना को, और अंडाशय से फल बनने की घटना को, इन सभी को किसमें शामिल किया जाता है? निषेचन पश्च घटनाओं एवं संरचनाओं में, ठीक है बच्चों। फिर आगे देखते हैं भ्रूणपोष, ठीक है ना। तो शुरुआत किससे करते हैं कि अब भ्रूणपोष क्या काम आता है, ठीक है बच्चों। प्राथमिक भ्रूणपोष कोशिका क्या करती है? बार बार विभाजित होती है तथा एक त्रिगुणित भ्रूणपोष ऊतक की रचना करती है। क्या बताया जा रहा है बच्चों कि जो प्राथमिक भ्रूणपोष कोशिका होती है, इसके बारे में अपन ने पढ़ लिया था ना, दो ध्रुवीय केंद्र की और परागनलिका का एक नर युग्मक क्या बनाते हैं, मिलके क्या बनाते हैं बच्चों? प्राथमिक भ्रूणपोष कोशिका बनाते हैं, ठीक है ना। और ये प्राथमिक भ्रूणपोष कोशिका क्या करती है फिर? बार बार विभाजन करती है बच्चों, ठीक है। और बार बार विभाजन करती है और किसका निर्माण करती है बच्चों? त्रिगुणित भ्रूणपोष ऊतक का निर्माण करती है या फिर रचना करती है, ठीक है बच्चों। फिर देखो क्या होता है, इन ऊतकों की कोशिकाएं संरक्षित खाद्य सामग्री से पूरित होती है और विकासशील भ्रूण की पोषकता के लिए उपयोग किए जाते हैं। क्या बताया जा रहा है बच्चों कि ये ऊतक हैं, ठीक है ना, ये क्या करते हैं, इन ऊतकों की जो कोशिकाएं होती हैं वो क्या होती है बच्चों? रक्षित खाद्य सामग्री से पूरित होती है। मतलब कि उनके अंदर क्या होती है बच्चों, उनके अंदर जो ऊतकों की जो कोशिकाएं होती हैं उनके अंदर खाद्य सामग्री रहती है बच्चों, ठीक है ना। अब फिर क्या बताया जा रहा है कि जो भ्रूण है, जो विकास करता हुआ विकासशील भ्रूण है, उसकी पोषकता के लिए उपयोग में किया जाता है, ठीक है ना। ये जो खाद्य सामग्री है किसके काम में आ रही है बच्चों, जो भ्रूण विकसित हो रहा है उसके काम में आती है, ठीक है। तो भ्रूणपोष का क्या काम बताया कि भ्रूणपोष में क्या होते हैं, जो ऊतक होते हैं उनकी कोशिकाओं में क्या होते हैं बच्चों, उनकी जो कोशिकाएं होती है उसमें खाद्य सामग्री होती है जो कि विकसित होते हुए भ्रूण की पोषकता का काम करती है, ठीक है ना बच्चों। फिर देखो सर्वाधिक सामान्य प्रकार के प्राथमिक भ्रूणपोष केंद्रक नामक भ्रूणपोष विकास के उत्तरोत्तर केंद्रकी विभाजन से गुजरकर मुक्त न्यूक्लिकी या फिर मुक्त केंद्रकी के रूप में पैदा होता है। यहाँ पे क्या बताया जा रहा है बच्चों, यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो सर्वाधिक सामान्य प्रकार का होता है उसमें क्या होता है, उसमें प्राथमिक भ्रूणपोष केंद्रक है, ठीक है ना। उसमें क्या करता है बच्चों, भ्रूणपोष का जो विकास होता है वो उत्तरोत्तर केंद्रकी होती है जिसके विभाजन से होता है, ठीक है ना, और जिससे क्या बनता है बच्चों, जिससे मुक्त केंद्रकी का निर्माण होता है, ठीक है बच्चों। फिर आगे देखते हैं, भ्रूणपोष के विकास की इस अवस्था को क्या कहा जाता है बच्चों, भ्रूणपोष के इस विकास की अवस्था को मुक्त केंद्र की भ्रूणपोष कहा जाता है, ठीक है बच्चों। तो जो भ्रूणपोष की जो विकास की जो ये प्रक्रिया है, ठीक है, या फिर इस ये अवस्था है, ये क्या कहलाती है, मुक्त केंद्र की भ्रूणपोष कहलाती है, ठीक है ना। और क्या बच्चों, इसके सापेक्ष ही कोशिका भित्ति रचना स्थान लेती है और भ्रूणपोष कोशिकीय बन जाता है। क्या बताया जाता है, इसके साथ ही क्या होता है, जो कोशिका भित्ति है उसकी भी रचना बनने होती, उसकी भी रचना होने लग जाती है, ठीक है बच्चों। फिर क्या होता है, और भ्रूणपोष है वो क्या बन जाता है बच्चों, वो कोशिकीय बन जाता है, ठीक है ना। क्या नहीं रहता है, वो मुक्त केंद्र की नहीं रहता है, क्या बनने लग जाता है उसके अंदर, कोशिकीय, भ्रूणपोष कोशिकीय बन जाता है, ठीक है ना बच्चों। तो अब बात आती है कोशिकीकरण से पहले मुक्त न्यूक्लियाइयों की संख्याओं में व्यापक विभिन्नता होती है। क्या बताया जाता है कि ये जो कोशिकीकरण, ठीक है ना, ये जो प्रक्रिया है, इससे पहले क्या होता है, इससे पहले मुक्त जो केंद्रकी होते हैं या फिर मुक्त न्यूक्लियाई होते हैं उनकी संख्याओं में क्या होती है बच्चों, व्यापक भिन्नता होती है, ठीक है बच्चों। फिर देखते हैं एक कच्चे नारियल का पानी, ठीक है बच्चों, किसकी बात हो रही है, कच्चे नारियल का पानी पिया होगा ना आपने। देखो मुक्त केंद्र की भ्रूणपोष के आसपास का सफेद गुद्दा कोशिकीय भ्रूणपोष होता है, ठीक है ना। तो जो नारियल का पानी होता है, ठीक है, वो क्या कहलाता है बच्चों, उसमें मुक्त केंद्र की भ्रूणपोष होता है। जो पानी होता है वो क्या होता है, मुक्त केंद्र की भ्रूणपोष, ठीक है। और उसके आसपास का जो सफेद गुद्दा होता है उसे क्या कहते हैं बच्चों, वो होता है कोशिकीय भ्रूणपोष, ठीक है ना। क्या बता, अभी हमने क्या पढ़े, दो भ्रूणपोष पढ़े हैं, ठीक है ना। एक तो क्या पढ़ा, मुक्त केंद्र की भ्रूणपोष, ठीक है, और दूसरा क्या पढ़ा हमने, दूसरा हमने पढ़ा कोशिकीय भ्रूणपोष, ठीक है ना। तो उसमें उदाहरण किसका लिया है, जो नारियल है, ठीक है ना। नारियल में क्या बताया जा रहा है कि नारियल में जो पानी होता है वो क्या होता है बच्चों, मुक्त केंद्र की होता है, ठीक है ना, मुक्त केंद्र की भ्रूणपोष होता है। और उसके चारों तरफ क्या होती है, सफेद सफेद क्या होता है बच्चों, गुद्दा होता है, जिसे मलाई भी बोलते हैं अपन, नारियल की मलाई, ठीक है ना। तो क्या होता है, जो सफेद गुद्दा होता है वो क्या होता है बच्चों, वो होता है कोशिकीय भ्रूणपोष, ठीक है ना। वो सफेद गुद्दा कहलाता है, क्या कहलाता है बच्चों, वो कहलाता है कोशिकीय भ्रूणपोष, ठीक है। तो अब हम आगे बात करते हैं, बीज के परिपक्व होने से पहले क्या बताया जा रहा है बच्चों, जो बीज है उसके परिपक्व होने से पहले भ्रूणपोष पूरी तरह से विकासशील भ्रूण द्वारा उपयोग कर लिया जाता है। क्या बताया जा रहा है कि जो बीज है वो परिपक्व होगा उससे पहले ही क्या होगा बच्चों, जो भ्रूणपोष है वो पूरी तरह से किसके काम में आ जाता है, जो विकासशील भ्रूण है उसके द्वारा उसको उपयोग में ले लिया जाता है, ठीक है ना। उसके बाद क्या बताया जा रहा है, या फिर परिपक्व बीज में विद्यमान रहता है और इसे बीज अंकुरण के समय इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। अगर भ्रूणपोष रह भी गया है, अगर भ्रूणपोष है तो वो कब काम में आ जाता है बच्चों, बीज के परिपक्व होने के बाद में भी अगर भ्रूणपोष बचा हुआ है तो वो कब काम में ले लिया जाता है बच्चों, जब बीज अंकुरण का समय होता है तब उसको काम में ले लिया जाता है, ठीक है बच्चों। फिर आगे देखते हैं भ्रूण, हमने किसकी बात कर ली है बच्चों, हमने भ्रूणपोष की बात कर ली है। अब हम किसकी बात करेंगे कि भ्रूण, ठीक है ना। भ्रूण क्या होता है, भ्रूण भ्रूणकोश या पुट्टी के बीजाणुद्वारी सिरे पर विकसित होता है, ठीक है। बीजाणुद्वारी सिरा क्या होता है, पढ़ लिया था अपन ने पहले, ठीक है ना, जिधर बीजाणु द्वार होता है, ठीक है ना। हमने क्या देखा था कि जो बीजाणु द्वार होता है उसके साइड का जो सिरा होता है, उसकी बीजाणु द्वार के हिस्से वाला जो सिरा होता है वो क्या कहलाता है, बीजाणु द्वारी सिरा कहलाता है, ठीक है बच्चों। अब विकसित होता है, ठीक है ना। तो भ्रूण है वो कहाँ पे बता रहा है बच्चों, भ्रूणकोश या पुट्टी के कौन से हिस्से में, कौन से सिरे में, बीजाणु द्वारी सिरे में विकसित होता है, जहां पर युग्मनज स्थित होता है, ठीक है ना। क्या स्थित होता है बच्चों, युग्मनज स्थित होता है, ठीक है। युग्मनज के बारे में अपन ने पढ़ ही लिया था कि जो पराग नलिका होती है वो अंड कोशिका के केंद्रक के साथ मिलकर, पराग नलिका से जो दो नर युग्मक निकले थे उनमें से एक नर युग्मक है वो अंड कोशिका के केंद्रक के साथ मिलकर किसकी रचना करता है, किसकी, युग्मनज की रचना करता है, ठीक है बच्चों। ये हमने पढ़ लिया था पहले। फिर क्या होता है, अधिकतर युग्मनज, क्या बताया जा रहा है बच्चों, अधिकतर युग्मनज तब विभाजित होते हैं जब कुछ निश्चित सीमा तक भ्रूणपोष विकसित हो जाता है। क्या बताया जा रहा है कि एक निश्चित सीमा तक भ्रूणपोष अगर विकसित हो गया तभी क्या होगा बच्चों, तभी युग्मनज क्या करता है, विभाजन करता है, ठीक है बच्चों। तो इसमें हमने क्या देखा है कि जो भ्रूण है वो भ्रूणकोश या पुट्टी में क्या करते हैं बच्चों, कौन से हिस्से में, बताओ कौन से हिस्से में विकसित होता है, वो बीजाणु द्वारी सिरे पर क्या होता है बच्चों, विकसित होता है। वहां पे क्या स्थित होता है, वहां पर स्थित होता है क्या बच्चों, युग्मनज स्थित होता है, ठीक है। उसके बाद में हमने इसमें क्या पढ़ा कि युग्मनज है वो कब विभाजित होने लग जाता है, जब भ्रूणपोष क्या हो जाए बच्चों, भ्रूणपोष है वो कुछ निश्चित निश्चित सीमा तक क्या हो जाए बच्चों, विकसित हो जाए, उसके बाद ही युग्मनज है वो क्या होगा बच्चों, विभाजित होने लगता है, ठीक है। फिर आता है यह एक प्रकार का अनुकूलन है ताकि विकासशील भ्रूण को सुनिश्चित पोषण प्राप्त हो सके। क्या बताया जा रहा है कि क्या है ये अनुकूलन है एक प्रकार का, जिससे क्या होगा कि भ्रूणपोष विकसित होगा, ठीक है ना, उसके बाद में ही क्या होगा, युग्मनज विभाजित होगा, ठीक है। तो इससे क्या होगा, जो विकासशील भ्रूण है उसके लिए पोषण है वो क्या हो जाएगा, सुनिश्चित हो जाएगा, ठीक है, कि उसका पोषण कहाँ से आएगा, भ्रूणपोष से आएगा, ठीक है बच्चों। फिर देखो, यद्यपि बीज में व्यापक भिन्नता होती है, ठीक है ना, तो जो बीज होते हैं वो क्या होते हैं बच्चों, उनमें व्यापक भिन्नता होती है। भ्रूण विकास की प्रारंभिक अवस्था एक बीजपत्री तथा द्विबीजपत्री दोनों के में ही समान होती है। क्या बताया जा रहा है कि जो भ्रूण का विकास होता है बच्चों, वो कौन से, वो जो एक बीजपत्री पादप होते हैं और जो द्विबीजपत्री पादप होते हैं, दोनों में क्या होती है, समान ही होती है, ठीक है ना। जो भ्रूण के विकास की जो प्रारंभिक अवस्था है उसकी बात हो रही है बच्चों, कि जो भ्रूण विकास की जो प्रारंभिक अवस्था है वो एक बीजपत्री पादपों में और द्विबीजपत्री पादपों में दोनों में समान रहती है, ठीक है बच्चों। फिर देखो, युग्मनज परागभ्रूण के रूप में वृद्धि करता है और इसके सापेक्ष ही गोलाकार, हृदयाकार और परिपक्व भ्रूण में वृद्धि करता है। क्या बताया जा रहा है, युग्मनज है क्या बच्चों, वो पराग भ्रूण के रूप में वृद्धि करता है, ठीक है, और इसके सापेक्ष ही वो कैसा कैसा हो सकता है बच्चों, वो गोलाकार भी हो सकता है, ठीक है, और क्या हो सकता है बच्चों, वो हृदयाकार भी हो सकता है, ठीक है ना बच्चों, और परिपक्व भ्रूण के रूप में वृद्धि करता है। देखो इसको हम डायग्राम में देखते हैं, ये क्या है बच्चों, ये युग्मनज है, ठीक है ना, और ये युग्मनज क्या कर रहा है बच्चों, विभाजन कर रहा है, ठीक है ना। तो ये क्या बताया जा रहा है कि विभाजन करके जैसे ही ये किसमें विकासशील भ्रूण में परिवर्तित होगा, तो ये क्या बताया जा रहा है बच्चों कि ये गोलाकार भ्रूण भी हो सकता है, ठीक है ना। तो ये युग्मनज है, ये क्या करेगा बच्चों, विभाजन करके कैसी संरचना बना रहा है बच्चों, ये गोलाकार संरचना बना रहा है, ठीक है। उसके बाद में क्या बताया जा रहा है बच्चों कि ये कैसा भी हो सकता है, ये हृदयकार भ्रूण भी हो सकता है, ठीक है ना। तो ये क्या है, युग्मनज है, ये क्या करता है बच्चों, विभाजन कर करके कैसी संरचना बना लेता है बच्चों, हृदय आकार बना लेता है, ठीक है। फिर क्या बताया रहा है, ये जो भ्रूण है ये क्या बताया जा रहा है इसमें बच्चों, ये परिपक्व भ्रूण है, ठीक है ना। इसमें क्या क्या दिखाए जा रहे हैं, ये प्रांकुर है, ठीक है, ये मूलांकुर है बच्चों, ठीक है, और ये क्या है, बीज पत्थर है, ठीक है बच्चों। तो फिर आगे हम देखते हैं, बीज पत्र के स्तर से ऊपर भ्रूणीय अक्ष की प्रोटीन क्या बच्चों, बीज पत्रोपरिक होती है, जो प्रांकुर या स्तंभ सिरे पर क्या हो जाती है बच्चों, समाप्त हो जाती है। क्या बताया जा रहा है कि जो बीज पत्र के स्तर के ऊपर की ओर जो भ्रूणीय अक्ष होता है ना, उसकी जो प्रोटीन है वो क्या बच्चों, बीज पत्रोपरिक होती है, ठीक है ना, जो कि क्या करती है, प्रांकुर या स्तंभ सिरे पर प्राय समाप्त हो जाती है। इसको हम डायग्राम से भी देखेंगे, ठीक है। और बीज पत्राधार में बीज पत्रों के स्तर के नीचे बेलनाकार प्रोटीन जो कि मूलांत सिरा या मूलज के शीर्षांत पर समाप्त होती है और यह मूल शीर्ष एक ढक्कन द्वारा आवृत रहती है, जिसे क्या कहा जाता है बच्चों, मूल गोप कहा जाता है, ठीक है। तो अब हम डायग्राम देखते हैं बच्चों कि ये क्या है बच्चों, ये जो संरचना है ये कहलाती है प्रांकुर, ठीक है ना। और ये जो दो हैं ये क्या कहलाते हैं बच्चों, ये बीज पत्र कहलाते हैं, ठीक है। और अब हमने क्या पढ़ा कि जो बीज पत्र है, ठीक है ना, ये क्या कहलाया बच्चों, बीज पत्राधार, ठीक है। और ये नीचे की तरफ आता है मूलांकुर, और मूलांकुर क्या पढ़ा था हमने कि मूलांकुर है वो एक ढक्कन के द्वारा आवृत रहता है, जिसे क्या कहा जाता है बच्चों, मूल गोप कहा जाता है, ठीक है बच्चों। तो ये किसकी संरचना है, ये द्विबीजपत्री बीज की संरचना है, ठीक है, ये द्विबीजपत्री भ्रूण की संरचना है, ठीक है बच्चों। उसके बाद हम देखते हैं एक बीजपत्री भ्रूण केवल एक बीजपत्र होता है। घास परिवार में बीजपत्र को, ये इसमें क्या बताया जा रहा है कि जो घास परिवार है उसमें जो बीजपत्र को क्या कहा जाता है बच्चों, स्कूटेलम कहा जाता है। क्या कहा जाता है बच्चों, प्रशल्क कहा जाता है, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि एक बीजपत्री भ्रूण में केवल कितना पत्थर होता है बच्चों, एक बीज पत्थर होता है, ठीक है। इससे पहले हमने डायग्राम में देखा था कि वो किसका था, द्विबीजपत्री भ्रूण था, तो उसमें कितने बीज पत्थर थे बच्चों, दो बीज पत्थर थे, ठीक है ना। तो इसमें क्या बताया जा रहा है कि जो एक बीजपत्री भ्रूण होता है उसके अंदर कितने बीज पत्थर होंगे, एक बीज पत्थर होगा, ठीक है बच्चों। और क्या बताया जा रहा है कि जो घास परिवार में जो बीज पत्थर होते हैं, ठीक है ना, वो क्या कहलाते हैं बच्चों, वो प्रशल्क कहलाते हैं, ठीक है ना, या फिर क्या कहलाते हैं बच्चों, स्कूटेलम कहलाते हैं, ठीक है। उसके बाद आती है जो भ्रूणीय अक्ष के एक तरफ स्थित होते हैं, ठीक है ना, जो भ्रूणीय अक्ष होता है उसके एक तरफ या फिर क्या कहा जाता है, पार्श्व की ओर स्थित होते हैं, ठीक है बच्चों। इसके निचले सिरे पर भ्रूणीय अक्ष में एक गोलाकार और मूल आवरण एक बिना विभेदित परत से आवृत होता है, जिसे क्या कहा जाता है बच्चों, जिसे मूलांकुर चोल कहते हैं, ठीक है। इसको डायग्राम में भी देखते हैं। तो बच्चों ये जो डायग्राम है ये किसका है, ये एक बीजपत्री भ्रूण का डायग्राम है, ठीक है बच्चों। तो इसमें क्या क्या है कि ये क्या कहलाता है बच्चों, प्रशल्क या स्कूटेलम, ठीक है ना। ये क्या पढ़ा था हमने कि जो क्या होते हैं, जो घास परिवार होता है उसमें जो बीज पत्र है वो क्या कहलाता है बच्चों, जो बीज पत्र है वो कहलाता है स्कूटेलम, ठीक है बच्चों। तो ये क्या हो गया, स्कूटेलम, ये जो संरचना है, ठीक है। उसके बाद में ये क्या कहलाया बच्चों, प्रांकुर चोल कहलाया, ठीक है। और इसमें इसके नीचे की तरफ क्या होता है बच्चों, पर्रो शीर्ष होता है, ठीक है। उसके बाद में ये हो गया अधिकोरक, और नीचे की तरफ जाते हैं तो ये कहलाता है बच्चों मूलांकुर। और मूलांकुर के ऊपर क्या होती है बच्चों, एक आवर्त, आवर्त या फिर एक ढक्कन रहता है, जिसे क्या कहलाते हैं बच्चों, मूल गोप कहा जाता है, ठीक है ना। और इसमें एक और चीज होती है क्या बच्चों, मूलांकुर चोल भी होता है। हमने क्या पढ़ा कि मूलांकुर चोल क्या होता है कि इसके निचले सिरे पर क्या होता है कि भ्रूणीय अक्ष में एक गोलाकार और मूल आवरण एक बिना विभेदित परत से आवर्त होता है, जिसे क्या कहा जाता है बच्चों, जिसे कहा जाता है बच्चों मूलांकुर चोल, ठीक है। तो ये हो गया बच्चों मूलांकुर चोल, ठीक है। तो बच्चों इसके बाद आता है स्कूटेलम के जुड़ाव के स्तर से ऊपर भ्रूणीय अक्ष के भाग को क्या कहा जाता है बच्चों, बीज पत्रोपरिक कहा जाता है, ठीक है बच्चों। ये हमने डायग्राम में देख लिया, ठीक है। और बीज पत्रोपरिक में प्ररोह शीर्ष तथा कुछ आदिकालिक पर्ण होते हैं, ठीक है, जो एक खोखला पर्णीय संरचना को घेरे रहता है, जिसे क्या कहते हैं बच्चों, प्रांकुर चोल कहते हैं, ठीक है। तो क्या हमने प्रांकुर चोल को भी किसमें डायग्राम में देख लिया है, तो क्या बताएं, क्या बताया जाता है बच्चों कि ये क्या होता है, खोखला पर्णीय संरचना होती है, जो क्या कहलाती है बच्चों, प्रांकुर चोल कहलाती है, ठीक है बच्चों। तो आज हमने क्या पढ़ा, आज हमने पढ़ा बच्चों द्विनिषेचन या दोहरा निषेचन क्या होता है, ठीक है। उस वो दोहरा निषेचन के बाद में हमने क्या पढ़ा बच्चों कि दोहरा निषेचन होने के बाद में या फिर निषेचन होने के बाद में जो निषेचन पश्च घटनाएं होती हैं, निषेचन के बाद में कौन-कौन सी घटनाएं होती हैं और कौन सी संरचनाएं बनती हैं, उनके बारे में पढ़ा। तो बच्चों उसमें हमने क्या पढ़ा कि निषेचन पश्च घटना में क्या-क्या होता है, फिर भ्रूणपोष का निर्माण होता है बच्चों, ठीक है। भ्रूणपोष के बाद में क्या भ्रूण बनता है, ठीक है। और क्या होता है बच्चों, और इसमें क्या होता है, इसमें जो बीजांड होता है उसके द्वारा बीज बनता है और जो अंडाशय होता है उसके द्वारा फल बनता है, ठीक है बच्चों। तो आज की क्लास यहीं तक, मिलते हैं अगली कक्षा में, धन्यवाद।